दस माँ पूर्ब जिस वार्ट सदस्य पती को नकसलियो द्वारा पर्चा भेज कर जान से मारने की धमकी दी गई थी उसी पार्षद पती का हाथ पैर बंधा श्रब मंगलबार को पलीस ने हस्पूरा के अमझर सरीफ के रसूल पूर सड़क के समीब से ब्रामत क्या है मृत्तक वार्ट पार्षद पती की पहचान बाला बिघा गाउनिवासी बलीराम महतो उर्फ जाखड के रूप में क्या गया है जाखड की पतने संगीता देवी वार्ट चार की वार्ट सदस्य है बलीराम के शब की बर्मादगी के बाद अस्थानिये लोगों ने इस मामले में ना सरीफ जम कर हंगामा किया बलकि टायर जला कर प्रसासन के खिलाफ जम कर नारिबाजी की मृत्तक की मा ने बताया कि सोंबार की साम बाइक से कुछ लोग घर आएं और बलीराम को बैठा कर ले गए लेकिन उसके बाद वह वापस नहीं लोटा दूसरे दिन तीन बजे सुभा उसके भाई चंदन के पास बलीराम के हाथ पैर बांध कर फेक जाने की बात बताई गई मृत्तक की मा ने बताया कि एक जनवरी को उसके घर एक पच्चा भीचा गया था जिसमें लाल सलाम लिखा हुआ था और दस दिन के अंदर मदन मोहन की तरहा मार कर फेक देए की धमकी दी गई थी और आज उसकी हत्या हो गई इस संबन में जब S.P. कांतिस कुमार मिश्रा के मुबाल पर बात करने की कोशिश की गई तो उनसे बात नहीं हो सकी अता उनका पक्ष नहीं रखा जा सका फिलहाल पुलिस पोस्मार्टम के बाद सब परीजनों को सौब दिया है और इस हत्या की गुद्धी सुल्जाने में लगी हुई है कि बेर डूबे अलक गाड़ी से दुचाकवा दूरा पर लगाव लग और रतियों बोले थे कि कहां जाई था तो आवी थी पाइन पसे अंडा खेले आव फिन ओकर पाता ना करने गे लग है तने कब आप लोग को पता चला पता तीन बज़े चलाल तीन बज़े भोर में हा किन के पास चंदन के पास आपका लड़का है हाँ हाँ वहां हाथ पर लोग बांधे हुए था यह नहीं बताया कि हाथ पर कौन बांधा तो उसके बाद वहां से लोग लाए हाँ तो क्या उजिन्दा थे उसमय एक के बोली बोला कि हमरा काई कोशी कर देलो गोड़ हाथ बड़ी मार मरकों है कौन-कौन मारा है नहीं बताया है क्या लगता है आपको प्रश्म पर पिए नौटिस जांता रखान है नोटिस बेजा था जन्वरी में एक जन्वरी के नोटिस पूरा गाउँ जाना है कि नोटिस आलल जाखड के आपका लगत्या जाखड जी लाल सलाम मदन मोहन नहीं संजेशन मदन मोहन मराया है वह इस तरह से मार के ठेक अधर में दस महीना हुआ मर दिया हो हत्या क्या है है हाँ है हमर बाबो हमर बाबो को नहीं जाहा लग अ कि अ कि अ कि